नमस्कार दोस्तों, मैं रजित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं YouTuition पे। आज हम पढ़ेंगे 12 फरवरी से 18 फरवरी तक के Weekly Current Affairs. आप जानते हैं current affairs आपके SSC, CGL, CHSL, Banking, Railway, NTPC, state exams और UPSC के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें, यहाँ आपको सही वीडियोस की नोटिफिकेशन और पीडीएफ मिल जाएगी। आपको इस current affairs की वीडियो पीडीएफ भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन ये रहा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कितने राज्यों राज्यों का राज्यपाल और उपराज्यपाल नियुक्त किया है? तो सही आंसर इसमें आपका है ऑप्शन ऑप्शन सी थर्टीन। जी हाँ, तेरह तेरह राज्यपाल और उप उपराज्यपाल नियुक्त किए हैं द्रौपदी मुर्मू मुर्मू द्वारा। ठीक है, आप देखते हैं ये भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं। और आपको जानकारी दें इसके बारे में तो बता दें कि भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 12 फरवरी को महाराष्ट्र के राज्यपाल जिनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी और लद्दाख के उपराज्यपाल जिनका नाम है राधा कृष्णन माथुर ने इस्तीफा दे दिया। उनका इस्तीफा स्वीकार करते हुए किसने, द्रौपदी मुर्मू द्वारा, और स्वीकार करते ही उन्होंने तेरह नए राज्यपाल नियुक्त कर दिए। ठीक है, और कौन कौन से करे गए तो आपको लिस्ट दे दें। जैसे अरुणाचल प्रदेश के कौन कौन से नियुक्त करे हैं राज्यपाल, उनका उनका नाम है आपके लेफ्टिनेंट जनरल केवल्य त्रिविक्रम पारनिक, जो कि रिटायर्ड रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल हैं। सिक्किम के हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, झारखंड के हैं सीपी राधाकृष्णन हिमाचल प्रदेश के हैं आपके शिव प्रताप शुक्ला जी असम के आपके हैं, गुलाब चंद कटारिया आंध्र प्रदेश के आपके हैं, एस अब्दुल नज़ीर। वहीं छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल थे ना, छत्तीसगढ़ के राज्यपाल के रूप में आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल थे वो हो गए। मतलब क्या हुआ, जो आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे वो अब राज्यपाल किसका हुए, छत्तीसगढ़ का। तो छत्तीसगढ़ के नाम क्या है उनका, जस्टिस बियावासा सॉरी बियावा भूषण। ठीक है, और वैसे ही छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल जो है, ठीक है, छत्तीस के छत्तीसगढ़ के राज्यपाल जो है वो मणिपुर के राज्यपाल राज्यपाल बन गए हैं। तो उनका नाम क्या है, अनुसुईया उइके। ठीक है, नागालैंड के रा, नागालैंड के राज राज्यपाल के रूप में मणिपुर के राज्यपाल बन गए हैं जिनका नाम है ला गणेश। और मेघालय के राज्यपाल के रूप में बिहार के राज्यपाल, क्या नाम है उनका, फागू चौहान। वही हिमाचल प्रदेश के राज्य के रूप में आपके हैं राजेंद्र विश्वनाथन। और लद्दाख के राज्यपाल जो थे वो अब अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हो गए हैं। ठीक है, लद्दाख के राज्यपाल अब अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हो गए, क्या नाम है, brigadier doctor B D Mishra ji retired हैं। और झारखंड के राज्यपाल महाराष्ट्र के राज्यपाल के रूप में कौन है, रमेश वैसव।
ठीक है, ते, पूरे तेरह आपके वो हैं राज्यपाल के नाम हैं और तेरह राज्यों के नाम हैं, तो मैंने आपको बता दी हैं, आप पढ़ सकते हैं। इंग्लिश वालों के लिए इंग्लिश में है ये, ठीक है। और अब देखो ये तो राज्यपाल आपने आपको बता दिया है कि ये राज्यपाल आपके चेंज हुए हैं, इनके नाम बता दिए मैंने आपको, और किसके द्वारा करेगा ये बता दिया मैंने आपको। पर संविधान में कौन से आर्टिकल्स के तहत ये करा गया है, है ना। आप जानते हैं हमारा संविधान है, उसमें कुछ अनुच्छेद हैं जिनके तहत ये सब काम किया जाता है, तो आपको इसके बारे में जानकारी दे दें। पहले आप देख लेंगे ये राज्यपाल की फोटो है जो आप हमारे अभी नए राज्यपाल नियुक्ति हुई है हर किसी के, ठीक है। चलिए अब आपको बताते हैं कि कौन सा आर्टिकल किस चीज़ में आया। जैसे आर्टिकल 153 है, उसमें बताया गया है कि there shall be a governor of each state, मतलब आर्टिकल अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा, ठीक है। ये आर्टिकल 153। वहीं 155 में बताया गया कि आपका कि governor of a state shall be appointed by the president by warrant under the under his hand hand and seal, मतलब अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति द्वारा उनके हस्ताक्षर और मोहर के तहत वारंट द्वारा नियुक्त किया जाएगा। तो नियुक्ति किस प्रकार से होगी ये आर्टिकल 155 में बताया गया है। वहीं आर्टिकल 156 में बताया गया है कि the governor shall hold the office during the pleasure of the president, मतलब अनुच्छेद 156 के अनुसार राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रया प्रसाद पर प्रसाद पर्यंत पद धारण करेगा। मतलब आप समझ लीजिए कि ऐसा मान लीजिए कि जो गवर्नर हैं वो प्रेसिडेंट के प्लेजर पे है, मतलब जब तक प्रेसिडेंट चाहेंगे तो तो राज्यपाल बने रहेंगे, जब चाहे प्रेसिडेंट उसे हटाना चाहें तो उसे हटा सकते हैं, ठीक है। तो जब तक प्रेसिडेंट की इच्छा है तब तक उसे रख सकते हैं, और प्रेसिडेंट की जब इच्छा हट गई तो उसे हट, राज्यपाल को हटा भी सकते हैं। कौन? सिर्फ राष्ट्रपति हटा सकता है और कोई नहीं, ठीक है। और आपको बता दें गवर्नर होता कौन है, तो आप जानते हैं गवर्नर जैसे हमारे देश के हेड कौन होता है, प्रेसिडेंट होता है, वैसे ही स्टेट का हेड कौन होता है तो वो गवर्नर होता है, ठीक है। तो आप गवर्नर और प्रेसिडेंट को एक तरह समझ लीजिए। अगर आपको और अच्छी सी जानकारी लेनी है तो मैं इसी चैनल पे पॉलिटी की एक सीरीज लेके आया हूँ पूरी, जिसमें आप पॉलिटी स्टार्टिंग से लेकर पूरी आपको मुझे जीरो लेवल जीरो से आपको पॉलिटी पढ़ाऊंगा और एंड तक पूरी पॉलिटी पढ़ाऊंगा। उसके अंदर मैं पूरा राज्यपाल, राष्ट्रपति सब पढ़ाऊंगा आपको, तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। उसकी दो वीडियो आ चुकी हैं जिसमें मैंने आपको भारतीय संविधान कैसे बनता है, उसके भाग और आपकी अनुसूची बता दी गई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपका आता है आर्टिकल 157 और 158। तो इसमें क्या आता है, इसमें आपके राज्यपाल की योग्यता, कार्यकाल और शर्तें निर्धारित करते हैं। किसमें? आर्टिकल 157 और 158 में। वहीं आर्टिकल 159 में आपका आता है ओथ एंड एफर्मेशन, मतलब क्या होता है, शपथ और प्रतिज्ञा जो होती है गवर्नर की, वो आर्टिकल 159 में आती है, अनुच्छेद 159 में आती है। वहीं आर्टिकल 160 में आपका आता है डिस्चार्ज, मतलब किसी कारणवश अगर कोई गवर्नर जैसे है सही से काम नहीं कर रहा है, या फिर अपने मान लीजिए कि वो अपने पद का अगला इस्तेमाल करते हैं, तो उन्हें किस तरीके से डिस्चार्ज किया जाए या उनके पास से हटाया जाए, वो उसमें दे रखा है। किसमें? आर्टिकल 160 में दे रखा है आपका, अनुच्छेद 160 में। वहीं फिर आते हैं अनुच्छेद आर्टिकल 161, तो आर्टिकल 151 में दे रखा है the power of the governor grant pardon of another, मतलब आर्टिकल अनुच्छेद 161 के अनुसार जो राष्ट्रपति है वो क्षमादान और अन्य क्षमादान दे सकते हैं, ठीक है, ये राज्यपाल की शक्तियां हैं। वहीं आर्टिकल 162 में या कहते हैं अनुच्छेद एक सौ बासठ में इसमें आता है कि executive power of the state, मतलब राज्य की कार्य कार्यकारी शक्ति जो का विस्तार किसके पास होता है, वो राज्यपाल के पास होता है, ठीक है। चलिए, और आखिरा आपका आर्टिकल कौन सा है, 163 है। इसमें बताया गया है council of minister to aid and advise the governor, मतलब राज्यपाल को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद भी होगा, ठीक है। ये सभी आर्टिकल्स हैं किसके, गवर्नर के ऊपर आपके, तो याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हाल ही में ऐसा हुआ कि तेरह गवर्नर आपके गवर्नर चेंज हुए हैं, तो गवर्नर जरूरी नहीं कि आपसे गवर्नर के नाम ही पूछ लिए जाते हैं, आप गवर्नर के नाम ना पूछते आपके आर्टिकल पूछे जाएंगे कि आप ये बताइए कि गवर्नर की पावर कौन से आर्टिकल में है, है ना, कि उस किस कौन से आर्टिकल से गवर्नर को हटाया जा सकता है, है ना, कौन से आर्टिकल से गवर्नर को क्षमादान करने की शक्ति मिलती है। तो ये चीज़ें ऐसे ऐसे याद रखिएगा, इसलिए हम आपको ये सब नोट करके दी हैं, ठीक है। और वरना आप मेरी वीडियो देखेंगे उसमें मैं आपको पूरी और अच्छे से डिटेल में पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति संस्कृति रा, सॉरी राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 का 23 कहाँ शुरू हुआ है? तो सही आंसर में आपका है option option A D Mumbai. जी हाँ, मुंबई के अंदर आपका शुरू हुआ है कौन सा, राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव, ठीक है। कब? 11 फरवरी से 19 फरवरी तक आपका चलेगा ये राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव। कहाँ पे? मुंबई में आपका। तो आपको बता दें कि महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, जो कि अभी हाल ही में नियुक्त किए हैं, ने आजाद मैदान में, जो आपका आजाद मैदान है, कहाँ पे, राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 का उद्घाटन किया है, ठीक है। आपको बता दें उत्सव 11 फरवरी से 19 फरवरी तक चलेगा। आजाद मैदान आजा आजाद मैदान चर्चर गेट मुंबई के अंदर, ठीक है। और इसमें रखिएगा महोत्सव का आयोजन संस्कृति मंत्रालय मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा किया गया है, भारत सरकार द्वारा किया जा रहा है। भारत के सांस्कृतिक आदान प्रदान के माध्यम से राष्ट्रीय एकता और अखंडता को बढ़ावा देने के लिए ये महोत्सव किया जा रहा है, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो सही आंसर में आपका है ऑप्शन ऑप्शन ए महाराष्ट्र। जी हाँ, महाराष्ट्र आपका जो Khelo India fifth Khelo India youth game हुआ था जो 2022 में, इसमें जो फर्स्ट पोजीशन है वो महाराष्ट्र की रही है, ठीक है। तो आपको जानकारी दे दें कैसे, तो आपका जो फिफ्थ एडिशन हुआ था खेलो इंडिया यूथ गेम्स, जो कि फरवरी 11 को आपका हुआ था, खत्म हुआ है समझ लीजिए। तो इसमें जो ओवरऑल चैंपियन था, जो पूरा मतलब मान लिया कि पूरे गेम का चैंपियन कौन था, पूरे पूरे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, वो महाराष्ट्र रहा है। कैसे रहा है? तो महाराष्ट्र ने नंबर वन का रैंक हासिल करी है। कैसे? 56 गोल्ड जीत कर, 55 सिल्वर और 50 ब्रॉन्ज, टोटल 166 मेडल इन्होंने जीते हैं। किसने? महाराष्ट्र ने। वहीं सेकंड नंबर पे आपकी हरियाणा रहा है। हरियाणा ने टोटल 141 गोल्ड, 132 सिल्वर, 155 ब्रॉन्ज और टोटल 128 मेडल जीते हैं। वहीं थर्ड नंबर पे आपका मध्य प्रदेश रहा है, जिसने 39 गोल्ड, 30 सिल्वर, 27 ब्रॉन्ज के साथ टोटल 96 मेडल जीते हैं। वहीं आपका राजस्थान चौथे नंबर पर आया है, जिसने 19 गोल्ड, 10 सिल्वर और 19 ब्रॉन्ज जीतने के साथ टोटल 48 मेडल जीते हैं। वहीं पांचवें नंबर पर आपका रहा है दिल्ली। दिल्ली ने टोटल 16 गोल्ड, 22 सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज जीतने के साथ ही टोटल चौंसठ मेडल जीते हैं इस खेलो इंडिया यूथ गेम्स में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हैदराबाद, हैदराबाद ई प्रिक्स का खिताब किसने जीता है? तो सही आंसर आपका है option, option D Jean Eric Vergne. जी आप सकते हैं फोटो, ये है जीन एरिक वर्गेन का, इन्होंने जीता आपका हैदराबाद ई प्रिक्स टाइटल। तो ये क्या है आपका? तो आपको बता दें कि डीएस पेंस्केस जीन एरिक वर्गन ने भारत में फार्मूला ई की पहली रेस जीती है, क्योंकि पोर्श के पास्कल वेहरलीन के हैदराबाद ने चौथे स्थान के साथ चैंपियनशिप की, चैंपियनशिप की बढ़त बढ़ाया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देश में पहले drone air traffic management system, जिसका नाम है आपका स्काई यूटीएम का अनावरण, अनावरण किसने किया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन, ऑप्शन सी नीतीश कुमार। जी हाँ, नितिन कुमार जी आप देखते हैं, नितिन गड-, सॉरी, नितिन कुमार कह रहा हूँ, नितिन गडकरी। नितिन गडकरी कौन है? नितिन गडकरी हमारे national transport and highway minister हैं। ठीक है, आप देख सकते हैं फोटो उनका। तो आपको बता दें कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने स्काई यूटीएम का अनावरण किया है, जो दुनिया में सबसे अत्याधुनिक मानव रहित यातायात प्रबंधन प्रणाली, प्रणाली है, जो प्रति घंटे 4000 उड़ानें और प्रतिदिन छियानवे हजार उड़ानें संभालने, संभालने में सक्षम है। आपको बता दें स्काई यूटीएम एक क्लाउड बेस्ड हवाई यातायात प्रबंधन प्रणाली है, जो मानवयुक्त विमान हवाई क्षेत्र के साथ मानव रहित विमान यातायात को एकीकृत करती है, करती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एरो इंडिया शो 2023 का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन, ऑप्शन बी बेंगलुरु के अंदर। जी हाँ, बेंगलोर के अंदर आपका एरो इंडिया शो 2023 का उद्घाटन किया गया है। आप देखते हैं फोटो है ये। तो आपको बता दें कि जो ये कौन सा एडिशन आपका, ये फोर्टीन्थ एडिशन है किसका, एरो इंडिया का, और ये हुआ था आपका 13 फरवरी से लेकर 17 फरवरी तक। ठीक है, और ये कहाँ पे किया गया था? एयरफोर्स के, एयरफोर्स स्टेशन, जिसका नाम है आपका कौन सा, येहलका, येहलका आपका एयरफोर्स स्टेशन का नाम है ये, और किसके द्वारा किया गया था? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा, ठीक है। और आपको बता दें इसकी जो एरो पूरा एरो इंडिया शो था, इसकी जो थीम थी वो थी आपकी the runway to billion opportunities, ठीक है, क्या the runway to a billion opportunities. चलिए आगे बढ़ते हैं। एम एमरीपेटेक्स 2023 का उद्घाटन किसने किया है? तो सही आंसर आपका है option, option A Ashwini Vaishnaw. जी हाँ, अश्विनी वैष्णव ने आपका उद्घाटन किया है एम अमृत पेक्स, क्या है? अमृत प्रेक्स 2023 का, ठीक है। चलिए आपको आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि संचार, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी और रेलवे मंत्री, या कह दें आप minister of communications and communications electronics and information technology and railways Shri Ashwini Vaishnaw ने आपकी अमृत पेक्स 2023 का नेशनल फिलेटिक एग्जीबिशन, जिसे हम कहते हैं क्या, राष्ट्रीय डाक टिकट का प्रदर्शनी का उद्घाटन किया, ठीक है। आपको बता दें ये टिकटों का ये 5 दिवसीय महाकुंभ है जो कि पा-, 11 फरवरी से 15 फरवरी तक चला था, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था आपका? प्रगति मैदान नई दिल्ली के अंदर हुआ था। आज़ादी का अमृत महोत्सव का समारोह का समारोह के एक भाग के रूप में आयोजित किया जा रहा है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 11वीं भारतीय मंगोलिया वर्किंग ग्रुप की बैठक किस शहर में हुई है? तो सही आंसर आपका है option, option C New Delhi के अंदर। जी हाँ, आपकी 11th India Mongolia work, working group की जो मीटिंग हुई है वो आपकी न्यू दिल्ली के अंदर हुई है। आप देखते हैं फोटो है इसकी। और आपको बता दें कि भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह, जिसे हम कहते हैं India Mongolia joint working group, इसकी 11वीं बैठक 10 फरवरी 2023 को की गई थी दिल्ली के अंदर, ठीक है। दोनों पक्षों ने विभिन्न द्विपक्षीय रक्षा सहयोग या कह दें आपको डिफेंस कॉरपोरेशन पे पहलू पर अपनी बातचीत करी, ठीक है, और अपने क्या नाम इनिशिएटिव रखे, अपने आइडियाज रखे और देखा कि हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं दोनों लोग मिलके। आपको बता दें कि भारत ने 1955 में मंगोलिया के साथ रजा, राजनयिक संबंध स्थापित किए थे, मतलब डिप्लोमेटिक रिलेशन जो हमने मंगोलिया के साथ स्थापित किए थे वो 1955 में किए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बता दें उलान बटार में भारतीय निवास, निवासी मिशन, जिसे हम कहते हैं उलान बटार क्या है, ये कैपिटल है किसकी, मंगोलिया की। हमने यहाँ पे इंडियन रेसिडेंट मिशन शुरू किया गया था, कब, 1971 में शुरू किया था, ठीक है। आपको बता दें इस रिश्ते को 2015 में रणनीतिक साझेदारी या कहते हैं स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में अपग्रेड किया गया था, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगोलिया का दौरा किया। इसे एक्ट ईस्ट पॉलिसी का एक आवश्यक घटक घोषित किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आप देखते हैं ये मैप है इंडिया का, ये हमारा प्यारा भारत है और हमारे ऊपर आप देखते हैं, आप जो कहेंगे तो नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में आप देखेंगे तो ये मंगोलिया है, चाइना के ऊपर और रशिया के बिल्कुल नीचे, ठीक है, ये मंगोलिया देश है। आप चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में नकल विरोधी कानून लागू हुआ है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन बी उत्तराखंड। जी हाँ, उत्तराखंड में आपका एंटी कॉपिंग लॉ लागू कर दिया गया है। और आपको जानकारी दे दें कि देश का सबसे सख्त नकल विरोधी कानून उत्तराखंड में लागू हो गया है। आपको बता दें, राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने उत्तराखंड प्रतियोगी परीक्षा, ऐसा कह दें कि उत्तराखंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम, जो कि भर्ती में अनुसूचित साधनों की रोकथाम और रो, रोकथाम के उपाय अध्यादेश 2023 को मंजूरी दे दी है। आप बता दें आपको इस इससे इस इससे आने से क्या हुआ, अभी क्यों किया गया था असल में आपका ये ये कानून लाया क्यों गया था? ये कानून लाया गया जब उत्तराखंड पीसीएस का पेपर लीक हुआ, ठीक है। इससे क्या हुआ, टोटल एक वन पॉइंट फोर लाख जो गवर्नमेंट एस्पिरेंट थे या कहते बच्चों थे, उनका पेपर कैंसिल कर दिया गया था, ठीक है। पेपर लीक होने की वजह से पेपर कैंसिल कर दिया गया था, इसीलिए ये आपका ये एंटी कॉपिंग लॉ लाया गया था। इसके तहत क्या किया गया है, इसके तहत जो व्यक्ति ऐसा करता हुआ पाया जाता है, चीटिंग करता हुआ पाया जाता है या किसी के मतलब चीटिंग करवाता हुआ पाया जाता है, तो उसके ऊपर लगभग 10 करोड़ रुपए का फाइन और साथ में लाइफ टाइम इम्प्रीजमेंट, आपको लाइफ टाइम इम्प्रिजमेंट या मतलब कह दें आजीवन कारावास की सजा सुनाई जा सकती है। अब ये जो आपका है, जो फाइन है 10 करोड़ रुपए का और आजीवन कारावास, ये जब दिया जाएगा जब आप ये कोई व्यक्ति बार बार पकड़ा जाता है, जैसे कोई दो बार कर रहा है, तीन बार कर रहा है, वही हरकतें करता जा रहा है, सुधर नहीं रहा अपने आप में, सुधार नहीं ला रहा, तो तब उसको ये फाइन 10 करोड़ रुपए का और उसे आजीवन कारावास दिया जा सकता है। अगर कोई पहली बार पकड़ा गया है तो उसे लगभग 10 साल की जेल हो सकती है, ठीक है। किसे, वो कॉपीकैट माफिया को, या कह दें आपके जो आपके नकल माफिया होते हैं उनके ऊपर ये शिकंजा कसने के लिए ये लाया गया है ये आपका लॉ। इसके अलावा नकल माफिया की संपत्ति कुर्क करने का भी प्रावधान है। इसका मतलब क्या हुआ कि देखो, अब ऐसा हुआ कोई व्यक्ति है, इसके पास तो क्या नाम है, रुपए है ही नहीं, अब उसके ऊपर भाई फाइन लगा दिया 10 लाख रुपए का या 20 लाख रुपए का फाइन लगा दिया, तो वो कहता है लगा दो फाइन, मेरे पास रुपए है नहीं, मैं कहाँ से दूंगा। तो इसके तहत क्या किया गया है, इनने इस प्रावधान को भी इनने कहा है कि उस व्यक्ति के नाम पर जितनी संपत्ति होगी उसको भी आप जब्त कर लेंगे, मतलब अगर वो रुपए नहीं देगा तो उसकी संपत्ति जब्त कर ली जाएगी इस कानून के तहत, ठीक है। अधिनियम में प्रावधान किया गया है कि यदि कोई छात्र भर्ती परीक्षा में पेपर लीक करता हुआ या नकल करके परीक्षा पास करता है तो उस छात्र पर 10 साल का प्रतिबंध लगाया जाएगा। मतलब अगर कोई बच्चा चीटिंग करता हुआ पकड़ा गया तो उसे 10 साल तक के लिए पेपर देने से बैन कर दिया जाएगा, मतलब 10 साल तक वो पेपर नहीं दे सकता। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये है, थर्टीन फरवरी से तेरह फरवरी से सत्रह फरवरी 2023 तक वित्तीय साक्षरता सप्ताह का आयोजन कौन कर रहा है? मतलब आपको बताना है कि फाइनेंशियल लिटरेसी वीक किसने ऑर्गेनाइज किया है। तो सही आंसर आपका है option option C, Reserve Bank of India. मतलब भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये आयोजित किया आपका कौन सा financial literacy financial literacy week. ठीक है, और चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं ये आपको दे रखा है क्या है, Reserve Bank of India Gangtok, Gangtok के अंदर हुआ आपका फाइनेंशियल लिटरेसी वीक 2023, जो कि 13 फरवरी से 17 फरवरी तक था। ठीक है, और इसकी थीम क्या थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो आपके पूरे उसमें है वो यही है, वो थीम है। क्या है थीम आपकी? तो थीम क्या थी आपकी इसमें? Good financial behaviour your saviour. ठीक है, ये इसकी थीम है, याद रखिएगा, क्वेश्चन इस पे जरूर पूछा जाएगा। अगर आपके ऊपर इस पे क्वेश्चन आएगा तो आपसे थीम ही पूछी जाती है, थीम बहुत इंपॉर्टेंट आपकी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन डी आपका है अप्पा साहेब धर्माधिकारी। ठीक है, अप्पा साहेब धर्माधिकारी जो है उन्हें सम्मानित किया गया है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से। ठीक है, आप देखते हैं ये फोटो है आपका अप्पा साहेब धर्माधिकारी। ठीक, चलिए आपको जानकारी दे दें कि राष्ट्र महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने घोषणा की है कि प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता, उपदेशक और सुधारक दत्तात्रेय उर्फ अप्पा साहेब धर्म धर्माधिकारी को वर्ष 2022 के लिए महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। आपको बता दें, महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार में एक पदक, एक प्रतिष्ठि या कह दें सिटेशन और साथ ही में 25 लाख रुपए की जो राशि है वो दी जाती है, जो वर्ष के अंत में एक समारोह में अप्पा साहेब को प्रदान की जाएंगे। चलिए और बता बता दें आपको कि अप्पा साहेब को 2017 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है, इसलिए याद रखिएगा ये व्यक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा ना, तो क्वेश्चन तो ये आपको डायरेक्ट आपको ये पूछा जाएगा कि जो आपका महाराष्ट्र पुरस्कार है, महाराष्ट्र जो आपका महाराष्ट्र आप कहते हैं कि जो महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार है वो किसको किसको मिला है, ठीक है, या आपसे पूछा जाएगा कि अप्पा साहेब को पद्मश्री कब मिला है, ठीक है, तो याद रखिएगा इन्हें पद्मश्री कब मिला है, 2017 में मिला है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र भूषण सरकार, महाराष्ट्र भूषण भारत में महाराष्ट्र सरकार द्वारा प्रतिवर्ष प्रदान किए जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। अब इसकी जो शुरुआत थी जब शिवसेना और बीजेपी की जब अलायंस हुई थी, जब दोनों अलायंस की पावर, दोनों अलायंस की सरकार आई थी, कब 1995 में आई थी, तब ये अवार्ड की शुरुआत की गई थी। कब आपको की गई थी? नाइनटीन फाइव, 1995 में आपकी जो महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ पचानवे में करी गई थी। और आपको बता दें कि महाराष्ट्र भूषण पहली बार 1996 में प्रदान किया गया था। तो 1995 में इसका शुरुआत की मतलब कि हम ऐसा ऐसा पुरस्कार देंगे, पर 1996 में ये पहली बार दिया गया था। ठीक है, शुरुआत में इसे हर साल साहित्य, कला, खेल, विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता था। मतलब कौन कौन से आपके लिटरेचर, आर्ट और स्पोर्ट्स एंड साइंस के, इन खाली चार सेक्टर में। पर बाद में क्या हुआ, इसे फिर social work, journalism, public administration and health service के में भी देने लगे। ठीक है, और ये अवार्ड दिया क्यों जाता है, तो ये अवार्ड दिया जाता है इन सभी जो सेक्टर में नाम बताया आपको, इन सभी सेक्टरों में जिन्होंने सबसे अच्छा काम किया है, जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनको दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। खेलो इंडिया विंटर गेम 2023 में कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश प्रथम स्थान पर रहा है? तो सही आंसर आपका है option option A Jammu and Kashmir. जी हाँ, जम्मू एंड कश्मीर इसमें नंबर वन पर रहा है। ठीक है, तो आपको बता दें कि इसमें जम्मू कश्मीर नंबर वन में कैसा रहा है, तो जम्मू कश्मीर जो आपका विंटर और वो खेलो इंडिया विंटर गेम्स हुए थे, इसमें ये था कि जम्मू कश्मीर नंबर पर रहा है। इन्होंने total 26 gold, 25 silver, sorry, 26 gold, 25 silver और 225 ब्रॉन्ज के साथ टोटल 126 मेडल जीते। ठीक है, वहीं सेकंड नंबर पर महाराष्ट्र रहा है। आप जानते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो वो कौन था विनर, टॉपर कौन था, वो महाराष्ट्र था। पर खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जो टॉपर है वो जम्मू कश्मीर है। तो याद रखिएगा ये दोनों अलग गेम्स हैं, विंटर गेम्स अलग हैं और समर, समर गेम्स अलग होते हैं। तो इन दोनों के कौन कौन विजेता है, अगर समर की बात करी जाए तो महाराष्ट्र और विंटर, विंटर की बात करी जाए तो जम्मू कश्मीर। ठीक है, तो सेकंड नंबर पर महाराष्ट्र है, टोटल तेरह गोल्ड, आठ सिल्वर और छः ब्रॉन्ज के साथ ये आपका टोटल कितने सत्ताईस गोल्ड लिए हैं, सत्ताईस मेडल लिए जीते हैं, इसलिए सेकंड पोजीशन पर रहा है। बाकी सभी रहे हिमाचल प्रदेश, आर्मी, इसमें आर्मी का अलग से आते हैं, हरियाणा, लद्दाख, उत्तराखंड, नेपाल, तमिलनाडु, कर्नाटका, गुजरात, ये सभी टॉप टेन स्टेट है। बाकी बाकी स्टेट बत्तीस बत्तीस ही है, फिर किसने पार्टिसिपेट करा उन सभी के नाम और टोटल मेडल्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य में नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है जिसे अक्षदीप सिंह और प्रियंका गोस्वामी ने जीता है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन ए झारखंड। जी हाँ, झारखंड में ये आपकी रेस हुई थी, कौन सी? नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप। ये वॉकिंग चैंपियनशिप क्या होता है, इसमें आपको दौड़ना नहीं होता, वॉक करना होता है, मतलब चलना होता है, तेज तेज चलना होता है, आप दौड़ नहीं सकते। ठीक है, तो इसमें ये इन्होंने ये जीता है, गो क्या जीता है आपका, ये पूरा गेम जीता है, रेस जीती है। ठीक है, ये वुमेन्स कैटेगरी में जीती हैं, ये मेंस कैटेगरी में जीते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बता दें कि अक्षदीप सिंह और प्रियंका गोस्वामी ने नेशनल रेस वॉकिंग चैंपियनशिप जीती है। और आपको बता दें अक्षदीप सिंह और प्रियंका गोस्वामी ने झारखंड में मोरा मोराबादी में national open race walking championship 2023 में पुरुषों और महिलाओं की 20 किलोमीटर की पैदल चाल में, मतलब जो वॉकिंग रेस थी 20 किलोमीटर की वॉकिंग रेस थी, इसमें अब जो इसको जीत लिया है और इसको जीतने के साथ ही अब ये पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई हो गए हैं। साथ ही विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप के लिए भी, मतलब ये ये जो गेम है आपका, क्या नाम है, सॉरी तो national racing walking national race walking championship जीतने के बाद ही आपका अक्षदीप सिंह और आपकी जो प्रियंका गोस्वामी हैं, ये लोग क्वालिफाई हो गए हैं पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए। और साथ ही वर्ल्ड आपका जो आपका होता है ना कि वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप जो जो कि 2023 या इसी साल ही होगा, इसके लिए क्वालिफाई हो गई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको जाएंगे अक्षदीप सिंह ने ये रेस जीती है टोटल कितने टाइम में, वो आपका one hour ninety minute fifty five second में। वहीं ये आप देखते हैं प्रियंका गोस्वामी ने जीती है, किसने, उत्तर प्रदेश से है ये। अक्षदीप कहाँ से हैं, पंजाब से हैं, और प्रियंका कहाँ से हैं, उत्तर प्रदेश से हैं। तो मेंस की बात हुई तो अक्षदीप की बात करें तो इन्होंने एक घंटा उन्नीस मिनट पचपन सेकंड में बीस किलोमीटर की वॉकिंग रेस कंप्लीट करी। वहीं आपकी प्रियंका गोस्वामी की बात करें जो कि उत्तर प्रदेश से हैं, इन्होंने एक घंटा अट्ठाईस मिनट पचास सेकंड में ये अपनी रेस पूरी करी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ललिता लाजमी का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन डी पेंटर। जी हाँ, आप देखते हैं ये फोटो है ललिता लाजमी जी का, इनका हाल ही में निधन हो गया है और ये पेशे से एक चित्रकार थी या कहते हैं पेंटर थी। तो आपको जानकारी दें, प्रख्यात राष्ट्र भारतीय चित्रकार और आपके कहते हैं कि लेट फिल्म मेकर गुरुदत्त की जो बहन है जिनका नाम है ललिता लाजमी, जिनका निधन हो गया है नब्बे साल की उम्र में। ठीक है, इनका जन्म आपका कहाँ हुआ था, कोलकाता के अंदर हुआ था। इनके फा, फादर एक पोएट थे और उनकी माता मा, माता जो थी वो क्या थी, बहु मतलब कई मल्टीपल लैंग्वेज में एक राइटर थी ये। ठीक है, इनकी माता राइटर थी और उनका जन्म कब हुआ था, 1932 में हुआ था। कहाँ, कोलकाता के अंदर हुआ था। और आपको बता दें ये सेल्फ टॉट आर्टिस्ट है, मतलब ये अपने आप स्वयं सीखे कलाकार हैं, इन्होंने किसी से सीखा नहीं है, खुद से सीखी थी ये। ठीक है, चलिए आपको बता दें कि इन्होंने जो लाजमी जी हैं, इन्होंने कई सारे एग्जीबिशन और इंटरनेशनल आर्ट गैलरीज में आप करी हैं कई साल अपने सालों में। कहाँ कहाँ करी है, पेरिस में करी है, लंदन में करी है, हॉलैंड में करी है। इन इन जगह इन्होंने अपनी आर्ट गैलरी या कह दें एग्जीबिशंस लगाई हैं आपकी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एयर इंडिया ने एयरबस और बोइंग के साथ कितने विमानों की डील की है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन सी, टोटल 470। जी हाँ, 470 एयरक्राफ्ट की डील हुई है एयरबस और आपके कहते हैं कि बोइंग के बीच में। अब ऐसा क्या हुआ तो आपको बता दें इसमें टोटल 470 एयरक्राफ्ट होंगे। ठीक है, इसमें जो एयर इंडिया के होंगे कितने, 250, और जो आप कहते हैं ऐसे लिए एयरबस के जो हैं वो होंगे 250 और बोइंग के 220 होंगे। अब ये दोनों दोनों की डील मतलब दो दो अलग अलग कंपनियां हैं ये। एक आप जानते हैं अमेरिकन कंपनी है, बोइंग जो कंपनी है आपकी, जो बोइंग कंपनी है वो अमेरिकन है और एयरबस आपकी यूरोपियन कंपनी है। इसमें सबसे बड़ा शेयर किसका है, फ्रांस का है। तो फ्रांस बहुत खुश था और ये यूके बेस्ड कंपनी है। इसका एयरबस जो है एक यूके बेस्ड कंपनी है और इसमें सबसे बड़ा शेयर जो किसका है वो फ्रांस का शेयर, बहुत बड़ा शेयर है इसके अंदर, ठीक है। तो इसमें टोटल 470 विमान हम खरीदेंगे इन दोनों कंपनी से। इसमें 250 विमान होंगे वो एयरबस के होंगे और 220 विमान जो होंगे बोइंग के होंगे। अब ये किस कैटेगरी में करेंगे तो आप बता दें जो 70 विमान होंगे आपके, जो कहते हैं 70 प्लेन्स होंगे वो वाइड बॉडी वाले होंगे या अल्ट्रा लॉन्ग रेंज एयरक्राफ्ट होंगे, मतलब जो बहुत बड़ी बॉडी के साथ या आप कहते हैं लार्ज एयरक्राफ्ट होंगे। ये ये कम से कम एक बार में 300 से लेकर 410 पैसेंजर लेकर चल सकता है, ठीक है। और <clears throat> ये एयरक्राफ्ट क्या हो सकते हैं, इंडिया से मतलब भारत से अगर उड़ान भरेंगे तो यूएसए तक, यूएसए तक ये नॉन स्टॉप चले जाएंगे, इंडिया से यूएसए तक ये विदाउट फ्यूलिंग के लिए चले जा सकते हैं। इसलिए कहते हैं wide wide body long range, मतलब ज़्यादा लोगों के साथ लंबी दूरी उड़ान जो भर सकें, ऐसे सत्तर विमान खरीदेंगे। वहीं जो चार सौ विमान होंगे वो आपके कम बॉडी वाले और शॉर्ट रेंज वाले, मतलब टोटल आप समझिए इस विमान के अंदर टोटल जो कैपेसिटी होगी वो 140 से लेकर 170 तक ही होगी, ठीक है। और ये ऑपरेट कहाँ करेंगे, ये सिर्फ इंडिया इंडिया के अंदर ऑपरेट करेंगे, ठीक है। चार सौ विमान जो होंगे आपके वो सिर्फ इंडिया इंडिया के ऑपरेट करेंगे, बाकी सत्तर विमान जो होंगे वो इंटरनेशनल फ्लाइट के लिए रखे जा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खनन प्रहरी मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? तो सही आंसर आपका है option option B, ministry of coal. जी हाँ, मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने आपका लॉन्च किया है खनन प्रहरी ऐप मोबाइल एप्लीकेशन। एक इन्होंने मोबाइल एप्लीकेशन साथ ही डेस्कटॉप एप्लीकेशन आप कहते हैं कि वेब एप्लीकेशन दोनों लॉन्च किए हैं, ठीक है। तो इसमें बता दें कि भारत सरकार ने, ने अधिकृत कोयला खनन गतिविधियों को गतिविधियों की रिपोर्टिंग के लिए एक मोबाइल ऐप जिसका नाम है खनन प्रहरी और एक वेब ऐप कोयला खदान निगरानी और प्रबंधन प्रणाली जिसे हम कहते हैं C M S M S launch की है, ताकि संबंधित कानून और व्यवस्था लागू करने वाले द्वारा निगरानी और उस पर उपयुक्त कार्रवाई की जा सके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में शुरू हुआ है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ए फिजी। जी हाँ, फिजी में शुरू हुआ आपका कौन सा ट्वेल्थ वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस। तो ये कब हुआ था आपका, ये चला था आपका कब, पंद्रह फरवरी से लेकर सत्रह फरवरी तक, ठीक है। और इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी याद रखिएगा, ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या है? Hindi traditional knowledge to artificial intelligence, ठीक है, ये इसकी थीम थी। यहाँ लिख दे रहा हूं मैं थीम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आप देखते हैं ये फिजी, ये दोस्त आप देखते हैं ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया है कंट्री, उसके जो ईस्ट में ये देश है आपका फिजी, इसकी कैपिटल का है सूवा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आदि महोत्सव, आदि महोत्सव दो हज़ार तेईस कहाँ शुरू हुआ है? तो सही आंसर आपका है option option B New Delhi. जी हाँ, न्यू दिल्ली के अंदर शुरू हुआ आपका आदि महोत्सव, या कहते हैं आदि महोत्सव फेस्टिवल शुरू हुआ आपका, ठीक है। तो कब कहाँ से कब शुरू हुआ था? ये 16 फरवरी शुरू हो गया था और 27 फरवरी तक ये चलेगा, मतलब अभी भी ये चल ही रहा है, ठीक है। आपको बता दें प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में आदि महोत्सव या कह दें मेगा राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव का उद्घाटन किया है। आपको बता दें, आदि महोत्सव राष्ट्रीय मंच पर आदिवासी संस्कृति और प्रदर्शित, आदिवासी संस्कृति को प्रदर्शित करने का एक प्रयास प्रयास है और यह आदिवासी संस्कृति, शिल्प, व्यंजन, वाणिज्य और पारंपरिक कला की भावना का जश्न मनाता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। आप बताते हैं आपको, यह एक जनजातीय मामलों के मंत्रालय है, या आप कहते हैं tribal cooperative marketing development federation limited, जिसे हम कहते हैं टेरीफेड कहते हैं, शॉर्ट में कहते हैं, जिसको जो आती है आपके किसके अंडर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंडर आती है आपकी। ठीक है, उसकी थीम क्या थी भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना आपकी कि कोई फेस्टिवल है उसकी कोई थीम भी होगी, तो उस फेस्टिवल की आपकी जो थीम है वो रही है celebration of the spirit of tribal crafts, culture, cuisine and commerce. ठीक है, कुजीन मतलब क्या होता है आपका, व्यंजन, भोजन आपका है ना, एक तरह से भोजन, ये इसका कुजीन का मतलब होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, किस राज्य में स्टेम्पेड योजना शुरू की गई है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन डी, केरल के अंदर। जी हाँ, केरल के अंदर आपकी स्टाइपेंड जो आपकी है ये एक योजना शुरू करी है। स्टाइपेंड मतलब क्या होता है, एक तरह से आपको जो होता है स्कॉलरशिप होता है आप, है ना, उसी तरह से एक योजना शुरू की है। इसमें ये योजना जो है आपका, जो आपको बता दें कि मुख्य केरल के मुख्यमंत्री ने हाल ही में राज्य में वकीलों के लिए वजीफा योजना कहते हैं या फिर स्टेम्प स्टिपेंड स्कीम जो होती है उसे शुरू की है। ठीक है, योजना को राज्य की बार काउंसिल द्वारा लागू किया गया है। तो किसके द्वारा लागू किया है? बार काउंसिल द्वारा, जो स्टेट की मतलब बार काउंसिल ऑफ केरल के द्वारा लागू किया गया है। और आपको बता दें कि काउंसिल को एडवोकेट्स वेलफेयर ट्रस्ट जो है उससे जोड़ दिया जाएगा। इससे क्या होगा, आपका जो, जो भी आपके जो जूनियर लॉयर होंगे, ठीक है, इस स्कीम के तहत क्या होगा, जो भी जूनियर लॉयर होंगे उन्हें हर महीने लगभग तीन हज़ार रुपये उन्हें मंथली रुपये मिलेंगे उनके अकाउंट में। ठीक, चलिए और बताता हूँ, आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन बीस पर आते हैं। आज आप पढ़ेंगे क्या, आपको बताना है फेलिक्स होफेट बोगनी यूनेस्को शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर आपका है option A Angela Angela Merkel. जी हाँ, एंजेला मार्केल, आप देख सकते हैं फोटो, ये जर्मन पूर्व जर्मन चांसलर हैं, इन्हें सम्मानित किया गया है आपका यूनेस्को पीस प्राइज से। आप देखते हैं ये फोटो है। और किस लिए किया गया है तो आपको बता दें कि जो जर्मन जर्मन जर्मनी में जो रेफ्यूजी का एक बार क्राइसिस आया था, कब, 2015 की बात करिए यार, अभी के लिए नहीं, आप कंपेयर करें कि ये आपकी क्या नाम है वॉर जो चल रही है, रशिया यूक्रेन की वॉर चल रही है, उसके लिए इन्हें दिया गया, ऐसा कुछ नहीं है। 2015 में 2015 में इन्होंने क्या किया था, जो रेफ्यूजीज थे, मतलब दूसरे देशों से जो शरणार्थी थे, उनको अपने कंट्री में जगह दे दी थी। इन्हें क्या है, उनने सपोर्ट करा था कि जो भी आपके रेफ्यूजीज आ रहे हैं वो यहाँ रुक सकते हैं, उनको हेल्प करी गई थी, उन्हें एक्सेप्ट करा था, उन्हें खाना सुविधा, सारी सुविधाएं उपलब्ध कराई थी। उन्होंने एक, एक तरह समझ लीजिए कि रेफ्यूजीज के लिए इन्होंने अपनी कंट्री के गेट खोल दिए थे, इसलिए इनको ये सम्मान दिया गया है। ठीक, तो ये आप दे रखा है इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यूट्यूब के नए सीईओ कौन बने हैं? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ए नील मोहन। जी हाँ, नील मोहन, आप सकते हैं फोटो इनका, ये बन गए हैं सीईओ ऑफ यूट्यूब। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बताना है हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन डी, मतलब रेणुका सिंह ठाकुर और यस्तिका भाटिया। यास्तिका भाटिया, आप सकते हैं फोटो, ये दोनों लोग हैं, यास्तिका भाटिया जी और आपकी ये है रेणुका सिंह ठाकुर जी। इन्हें दोनों को बना दिया गया है या अपॉइंट कर दिया गया है brand ambassador of Hyundai motor India limited. मतलब हुंडई कार जो कंपनी आती है, कंपनी है सर आपकी, उसी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा payment bank UPI lite feature launch करने वाला पहला बैंक बन गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन बी पेटीएम। जी हाँ, पेटीएम अब पहला बैंक बन गया बन गया है जिसने यूपीआई लाइट फीचर वाला लेके आया है। तो इसमें है क्या है, आपको बता दें कि ये आपका जो पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड है, इन्होंने लॉन्च किया अपना यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, जिसे हम कहते हैं यूपीआई लाइट। इसमें क्या है, जो कि इन्होंने किसके साथ इनेबल, आप आप समझें कि जो हमारी वो है ना national payments corporation of India, जैसे एनपीसीआई है, इनके द्वारा इसे मंजूरी दे दी गई है। और इसके तहत क्या रहेगा, इसमें क्या आपके छोटे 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 जो ट्रांजेक्शन है, छोटे छोटे ट्रांजेक्शन जो होते हैं मल्टीपल। अब छोटे ट्रांजेक्शन कौन कौन से, जैसे ना मान लो कि दो सौ रुपये से कम के जो ट्रांजेक्शन होते हैं आपके, जैसे सौ रुपये करीब कर दिया, डेढ़ सौ रुपये का, बीस रुपये का, दस रुपये का, पचास रुपये का, ऐसे छोटे छोटे ट्रांजेक्शन होते हैं, उनको तेज़ी से करने के लिए या मल्टीपल ट्रांजेक्शन, मतलब कोई एक साथ लगभग पाँच छः पेमेंट कर रहा है, जैसे मैं एक दूसरे को भेज रहा, आप, आपने पाँच रुपये इसको भेजो, पाँच उधर, पाँच उधर, पाँच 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 रुपये भेजे किसी को, कई सारे दोस्तों को भेजे आपने, तो ऐसे पेमेंट्स जल्दी हो सकें इसके लिए ये पेटीएम जो है यूपीआई लाइट लेके आया है। ठीक है, ये आपको यहाँ बता रखा है कहते दो सौ रुपये से कम के जो छोटे छोटे ट्रांजेक्शन होते हैं दो सौ रुपये कम के, उसके लिए ये लाया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आई सी ए आई ए आई सी ए आई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ए अनिकेत सुनील तलाती। आप देखते हैं फोटो ये है अनिकेत सुनील तलाती जी का, इन्हें अपॉइंट किया गया है प्रेसिडेंट ऑफ आईसीएआई। तो आपको बता दें कि council of the institute of chartered accounts of India, इसे हम कहते हैं आईसीएआई। ठीक है, इसके नए जो नए प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं। तो प्रेसिडेंट जो एक साल के लिए, कितने साल, सिर्फ एक साल 2023-24 के लिए अपॉइंट किए गए हैं। कौन? अनिकेत सुनील, ठीक है, और ये अनिकेत सुनील हैं जो कि प्रेसिडेंट के पद पे बने हैं, और वहीं आपके जो रंजीत कुमार अग्रवाल हैं ये वाइस प्रेसिडेंट रहेंगे। ठीक है, तो आपको बता दें जो आईसीएआई है इसको स्टैब्लिश किया गया था फर्स्ट जुलाई 1949 को, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली के अंदर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो आपको बताना है किस आईआईटी छात्र ने विश्व सरकार शिखर शिखर सम्मेलन में स्वर्ण पदक जीता है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन बी आईआईटी इंदौर। जी हाँ, आईआईटी इंदौर ने जीता है। आईआईटी इंदौर का जो स्टूडेंट है उसने जीता है आपका वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में गोल्ड मेडल। ठीक है, आप देखते हैं फोटो है।
और आपको बता दें कि जो भारत आपका जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, जो कि आईआईटी इंदौर से हम कहते हैं, उसके स्टूडेंट ने जीता है AED one million by winning gold medal at world government summit in Dubai. Dubai के अंदर हो रहा था, वहाँ पे ये इन्होंने जीता है, ठीक है। और आपको बता दें ये जो अवार्ड है वो किसके द्वारा दिया गया है, इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट हैं, इनका नाम है, इनका नाम क्या है आप बता सकते हैं, एबेल फतह अल सीसी, ठीक है, इन्होंने इनके द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है। चलिए आज के लिए बस इतना रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारी वीडियो शेयर जरूर करें जिससे ये बाकी लोगों के पास भी पहुंच सके। जय हिंद।